हेलो एवरीवन, एक बार फिर स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हो, आज हम हिस्ट्री के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो आपको आगामी HPPSC Shimla के JBT commission, SI conductor, JYT post code नौ सौ पैंसठ, पंचायत ऑडिटर, अकाउंटेंट और वेरियस एग्जाम जो HPPSC Shimla द्वारा कंडक्ट किए जाने हैं, उन सभी एग्जाम में ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स, ये क्वेश्चंस वन लाइनर क्वेश्चंस होंगे जो आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। आपने क्या करना है, इन क्वेश्चंस के शॉर्ट फॉर्म में नोट्स जरूर बना लेने हैं क्योंकि रिवीजन के टाइम ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में बोला गया कि अकबर का जो मकबरा है वो कहाँ स्थित है। तो आपको पता होगा अकबर का जो मकबरा है वो सिकंदराबाद में स्थित है, आगरा में है, उत्तर प्रदेश स्टेट में है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगले प्रश्न में बोला गया है कि भारत में मुगल साम्राज्य स्थापित करने के लिए बाबर ने पानीपत की पहली लड़ाई में किसे पराजित किया था? तो ये इब्राहिम लोदी को पराजित किया था। ये आपको पता होगा 1526 में पानी पानीपत की पहली लड़ाई हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महान सेना जनरल मालिक काफूर के साथ किसका नाम संबंध है? तो अलाउद्दीन खिलजी का है, ये आपको पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डी डैश जो है वो भारत का पहला गवर्नर था। तो लॉर्ड विलियम बेंटिक जो था वो भारत का पहला गवर्नर जनरल था, ये आपने याद रखना है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। डैश को भारत छोड़ो आंदोलन डैश को भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत हुई थी। तो 8 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत हुई थी। अगला प्रश्न है, लगभग 1420 ईस्वी में विजयनगर पहुंचने वाला वेनिस का यात्री कौन था? तो वो आपका निकोला डी कोंटी था, ये भी आपने याद रखना है, कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। अगला प्रश्न है, इसमें बोला गया है कि डैश को मुस्लिम लीग का संस्थापक माना जाता है। तो आगा खान को मुस्लिम लीग का संस्थापक माना जाता है। मुस्लिम लीग की जो स्थापना थी वो 1906 में हुई थी, ये आपने याद रखना है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। इसमें बोला गया कि भारत हिंद के लोगों के लिए डैश सर्वप्रथम हिंद शब्द का उपयोग किया गया, किसके द्वारा किया गया? ये अरबों द्वारा किया गया। अगला प्रश्न है, टीपू सुल्तान के पिता के रूप में किसका नाम संबंध है? तो हैदर अली जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, किसका नाम युवा बंगाल आंदोलन से संबंधित है? तो आपका हेनरी विवियन डेरोजियो जो है, इनका जो नाम है वो युवा बंगाल आंदोलन के साथ संबंधित है, ये भी आपने याद रखना है। अगले प्रश्न में चलते हैं, किसने इंकलाब जिंदाबाद का जो नारा था वो बुलंद किया था? यहाँ पे बुलंद बोला गया है तो ये सरदार भगत सिंह ने इंकलाब जिंदाबाद का जो नारा था वो बुलंद किया था, जबकि इंकलाब जिंदाबाद का जो नारा था वो मोहम्मद इकबाल ने दिया था, ये भी आपने याद रखना है। अगला प्रश्न है, डैश के शिक्षण ने फ्रांसीसी क्रांति का प्रेरित किया। तो रूसो के प्रशिक्षण ने फ्रांसीसी क्रांति को प्रेरित किया। अगला प्रश्न है, उत्तरी ध्रुव किसने खोजा था? उत्तरी ध्रुव आपको पता होगा रॉबर्ट पियरे ने खरीदा खोजा था, ये आपने याद रखना है। अगला है, विश्व में सबसे पुराना ग्रंथ कौन सा है? तो ऋग्वेद जो है वो विश्व में सबसे पुराना ग्रंथ है। अगला प्रश्न है, त्रिपिटक जो है पवित्र पुस्तकें हैं, किसकी हैं? ये बौद्धों की है। अगला है, कितने उत्सवों में नौका दौड़ एक विशेष आकर्षण होता है? तो ओणम जो है वो केरल का जो त्यौहार है वो वहाँ पर नौका दौड़ जो है वो एक विशेष आकर्षण होता है। अगला प्रश्न है, अष्टाध्यायी के लेखक कौन है? तो पाणिनि जो है वो अष्टाध्यायी के लेखक हैं। राजा रवि वर्मा नाम संबंध रखता है किससे? वो चित्रकला से, ये आपको पता होगा। वस्तुओं में वस्तुओं में से क्या सिदोन के से जाना जाता है? तो कपास जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, भारत के मूल निवासी आदि वैदिक काल में डैश नाम से जाने जाते थे, तो वो दस्यु के नाम से जाने जाते थे। अगला प्रश्न है, जिंदा पीर के नाम से किसे जाना जाता था? तो औरंगजेब को जाना जाता था, ये भी आपने याद रखना है। अगला प्रश्न है, तैमूर लंग ने भारत में डैश ईस्वी में आक्रमण किया था, तो तेरह सौ अठानवे ईस्वी में तैमूर ने भारत में आक्रमण किया था। अगले प्रश्न में चलते हैं, इसमें बोला गया है कि डैश की खोज जो थी वो अमीर खुसरो ने की थी, तो सितार की जो खोज थी वो अमीर खुसरो ने की थी। अगला प्रश्न है, अकबर के शासनकाल के दौरान अदालत की भा, जो भाषा थी वो कौन सी थी? वो फारसी थी, ये आपने याद रखना है। अगला प्रश्न है, बक्सर का जो युद्ध था वो कब लड़ा गया था? बक्सर का युद्ध आपका सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में लड़ा गया था। अगला है, आईने अकबरी का लेखक कौन था? आईने अकबरी का जो लेखक था वो अबुल फजल था। चौरा चौरी के हादसे में कितने पुलिसकर्मी मारे गए थे? तो उसमें बाईस पुलिसकर्मी मारे गए थे, ये आपने याद रखना है। अगला प्रश्न है, किस आंदोलन को अगस्त क्रांति के नाम से भी जाना जाता है? तो भारत छोड़ो आंदोलन जो है उसे अगस्त क्रांति के नाम से भी जाना जाता है, ये भी आपने याद रखना है। अगला प्रश्न है, अठारह सौ तीस ईस्वी में ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे? तो राजा राम मोहन राय जो थे वो ब्रह्म समाज के संस्थापक थे। अगला प्रश्न है, अमेरिकन डिक्लेरेशन ऑफ इंडिपेंडेंस का लेखक कौन था? तो वो आपका थॉमस जेफरसन जो थे वो अमेरिकन डिक्लेरेशन ऑफ इंडिपेंडेंस के लेखक थे। अगला प्रश्न है, अंतिम मुगल बादशाह कौन था? अंतिम मुगल बादशाह जो था वो बहादुर शाह जफर था। अगला है, किसे भारतीय राष्ट्रवाद का जनक के रूप में वर्णित किया गया है? तो राजा राम मोहन राय जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, डैश महाप्रभु के रूप में जाना जाता था, तो चैतन्य जो था वो महाप्रभु के रूप में जाना जाता था। अगला प्रश्न है, जैन धर्म के मार्गदर्शक किस नाम से जाने जाते थे? तो वो तीर्थंकर के नाम से जाने जाते थे। जैन धर्म में कुल कितने तीर्थंकर हुए थे? चौबीस तीर्थंकर हुए थे। अगला प्रश्न है, फारस का शासक डैश ने भारत पर आक्रमण किया और मयूरासन और कहीं कोहिनूर ले हीरा ले गया, तो वो कौन था? वो नादिर शाह था, ये भी आपने याद रखना है। अगला प्रश्न है, समुद्री मार्ग के जरिए भारत तक पहुंचने वाले पहले यूरोपीय वास्को डी गामा एक खोज करता था, किस देश का था? वो पुर्तगाली देश का था। अगला प्रश्न है, पंद्रह सौ छप्पन में पानीपत की दूसरी लड़ाई में अकबर ने किसको हराया था? तो विक्रम हेमू विक्रमादित्य को हराया था। पंद्रह सौ छप्पन में पानीपत की दूसरी लड़ाई हुई थी, पंद्रह सौ छब्बीस में पानीपत की पहली लड़ाई हुई थी और सत्रह सौ इकसठ में पानीपत की पहली लड़ाई हुई थी, ये आपने याद रखना है। अगला प्रश्न है, डैश अर्थशास्त्र के लेखक थे, तो चाणक्य जो थे वो अर्थशास्त्र के लेखक थे, ये आपने याद रखना है, क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। अगला प्रश्न है, एक प्रचलित सामाजिक बुराई सती प्रथा के रिवाज को डैश द्वारा द्वारा समाप्त कर दिया गया था, तो लॉर्ड बेंटिक द्वारा इसे खत्म कर दिया गया था। अगला प्रश्न है, शीर्षक देवनामप्रिय प्रियदर्शी डैश के साथ जुड़ा हुआ है, तो वो अशोक के साथ जुड़ा हुआ है। कौन से मराठा क्रांतिकारी नेता ने गणपति और शिवाजी उत्सवों को पुनर्जीवित किया था? तो ये आपके बाल गंगाधर तिलक जो थे इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, गांधी जी ने सत्याग्रह के सिद्धांत पर पहला प्रयोग कहाँ किया था? वो चंपारण में किया था, ये आपने याद रखना है। अगला है, गांधी जी ने सॉरी किसका नाम वाटरलू की लड़ाई के साथ जुड़ा हुआ है? तो नेपोलियन जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। <coughs> अगला प्रश्न है किसका नाम संगठन खुदाई खिदमतगार के साथ जुड़ा हुआ है? तो खान अब्दुल गफ्फार खान जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, शास्त्रीय नृत्य कुचिपुड़ी किस राज्य से जुड़ा हुआ है? वो आंध्र प्रदेश से जुड़ा हुआ है, ये आपने याद रखना है। अगला प्रश्न है पुस्तक wealth of nations, wealth of nation जो है वो किसके द्वारा लिखी गई? वो एडम स्मिथ द्वारा लिखी गई है। राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम पहली बार कब प्रकाशित किया गया था? ये आनंद मठ में प्रकाशित किया गया था। डैश जो है वो देशबंधु के नाम से जाना जाता था, चितरंजन दास जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है, चितरंजन दास को देशबंधु के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, खालसा की स्थापना किसने की थी? तो खालसा की जो स्थापना थी वो गुरु गोविंद सिंह जी ने की थी, ये भी आपने याद रखना है। अगले प्रश्न में चलते हैं, सबसे पुराना वेद कौन सा है? सबसे पुराना वेद जो है वो ऋग्वेद है। अगला प्रश्न है, अशोक के द्वारा किस धर्म को संरक्षण दिया गया था? वो बौद्ध धर्म को संरक्षण दिया गया था। अगला प्रश्न है, सिकंदर ने भारत पर आक्रमण कब किया था? तीन सौ छब्बीस ईस्वी पूर्व किया था। दास वंश का जो संस्थापक था वो किसे माना जाता है? तो वो कुतुबुद्दीन ऐबक को माना जाता है। राशन कार्ड प्रणाली किस सुल्तान ने चलाई थी? तो वो अलाउद्दीन खिलजी ने चलाई थी। पानीपत की पहली लड़ाई कब हुई थी? पंद्रह सौ छब्बीस में हुई थी, दूसरी पंद्रह सौ छप्पन में, तीसरी सत्रह सौ इकसठ में। दीन ए इलाही धर्म किसने चलाया था? वो अकबर ने चलाया था, ये आपने याद रखना है। उसी तरह ताजमहल का निर्माण किसके शासनकाल में हुआ था? वो शाहजहां के शासनकाल में हुआ था। सती प्रथा को कानून के विरुद्ध अवैध कब ठहराया गया? वो अठारह सौ उनतीस में ठहराया गया। अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी वकालत की शिक्षा प्राप्त करने के लिए कहाँ गए थे? वो लंदन गए थे, ये आपने याद रखना है। भारत कब स्वतंत्र हुआ? पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। अगला प्रश्न है, नेपोलियन का जो संबंध है वो किस देश से था? वो आपका फ्रांस से था। मेघदूत जो है वो किसकी रचना है? वो कालिदास की रचना है। रेडियो कार्बन विधि से ज्ञात किया जाता है वस्तु की प्राचीनता को, ये आपने याद रखना है। अगला प्रश्न है, आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? आर्य समाज की जो स्थापना थी वो दयानंद सरस्वती ने की थी। बंगाल विभाजन किस वायसराय के समय काल में हुआ था? वो लॉर्ड कर्जन के समय काल में हुआ था। महाभारत जो है वो किसके द्वारा लिखा गया है? वो वेद व्यास के द्वारा लिखा गया है। अगला प्रश्न, महात्मा बुद्ध के उपदेशों की भाषा कौन सी थी? वो आपकी पाली थी, आपने याद रखना है। सिंधु घाटी सभ्यता का वे स्थल जहाँ बंदरगाह था तो वो आपका लोथल था, ये आपने याद रखना है। वास्को डी गामा भारत किस सन में पहुंचा था? चौदह सौ अठानवे में पहुंचा था। तो फ्रेंड्स ये वन लाइनर क्वेश्चंस हैं, इनको हम थोड़ा फास्ट डिस्कस कर रहे हैं ताकि आपका क्विक रिवीजन हो जाए। इसमें हिस्ट्री के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो हैं सभी टॉपिक से यहाँ इसमें क्वेश्चंस हैं, तो ये आपने नोट डाउन भी कर लेने हैं। जिन जो अगर आपको लगता है कोई क्वेश्चन का आपको नोट्स बनाने हैं शॉर्ट फॉर्म में तो वो आप ज़रूर बना लें। अगला प्रश्न है, इसमें बोला गया कि किस सभ्यता को भा-, को सबसे प्राचीन सभ्यता मानी जाती है? तो मे-, मेसोपोटामिया जो है उसे सबसे प्राचीन सभ्यता मानी जाती है। वे रूसी क्रांतिकारी कौन था जिसने कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना की थी? तो लेनिन जो था, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता का प्रसिद्ध स्थल मोहनजोदड़ो जो है वो कहाँ पर स्थित है? वो आपका सिंध पाकिस्तान में है। सिंधु घाटी सभ्यता का पतन शहर कौन था? वो लोथल था। ऋग्वेद में कुल कितने मंडल हैं? दस मंडल हैं। आजात शत्रु किसका पुत्र था? वो बिंबिसार का था। गौतम बुद्ध ने किस आयु में घर छोड़ दिया था? उनतीस साल की उम्र में।
वर्धमान महावीर की मृत्यु जो थी वो कहाँ हुई, कहाँ कहाँ हुई थी? वो पावापुरी में हुई थी। आमतौर पर पाली लेख किससे संबंधित है? वो बौद्ध से संबंधित है। किसने नए धर्म दीन इलाही की शुरुआत की थी? वो अकबर ने की थी। मालिक काफूर के साथ किसका नाम जुड़ा है? वो अलाउद्दीन खिलजी का नाम जुड़ा हुआ है। अगला प्रश्न है, पंद्रह सौ छब्बीस में पानीपत की पहली लड़ाई किसके बीच हुई थी? बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुई थी। गीत गोविंद की जो रचना है वो किसने की थी? वो जयदेव ने की थी। स्वामी विवेकानंद ने अमेरिका में विश्व धर्म संसद में भाग लिया, ये आयोजित हुई थी, कहाँ हुई थी? वो शिकागो अमेरिका में हुई थी। अगला है, सुभाष चंद्र बोस ने आज़ाद हिंद फौज को बनाने व मजबूत करने में किसकी मदद ली थी? ये आपको पता होगा, ये जापान की मदद ली थी। अगला प्रश्न है, कौन सा शहर टीपू सुल्तान के नाम से संबंधित है? तो मैसूर जो है कर्नाटक में है, ये संबंधित है। पंजाब केसरी का जो खिताब है वो किसे प्रदान किया गया था? वो लाला लाजपत राय जी को। भारतीय पुनर्जागरण का जो जनक है वो किसे माना जाता है? वो राजा राम मोहन राय को, ये आपने याद रखना है। किसका नाम अखिल भारतीय मुस्लिम लीग के संस्थापक के साथ जुड़ा है? तो आगा खान। अगला है, पंद्रह सौ छप्पन में पानीपत की दूसरी लड़ाई में अकबर ने किसे पराजित किया था? वो हेमू विक्रमादित्य को। अगला प्रश्न है, लॉर्ड विलियम बेंटिक द्वारा किस किस सामाजिक प्रथा बुराई का उन्मूलन किया गया था? वो सती प्रथा का, ये आपने याद रखना है। अगला प्रश्न है, भारत में अंग्रेजों द्वारा स्थापित प्रथम विश्वविद्यालय कौन था? वो आपका कलकत्ता था। अगला प्रश्न है, किस घटना के विरोध में रविंद्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड की उपाधि का परित्याग कर दिया था? वो जलियांवाला बाग हत्याकांड जो हुआ था। अगला है, भारत में गांधी ने सत्याग्रह के सिद्धांत का प्रथम उपयोग कहाँ किया था? वो चंपारण में किया था। किस ऐतिहासिक महापुरुष की अंतिम लड़ाई वाटरलू की लड़ाई थी? तो नेपोलियन बोनापार्ट जो है। गीत गोविंद का लेखक कौन था? गीत गोविंद का लेखक जो था वो जयदेव था। गौतम बुद्ध के पुत्र का नाम क्या था? वो राहुल था, ये आपने याद रखना है। गुलाम वंश की जो स्थापना थी वो किसने की थी? वो कुतुबुद्दीन ऐबक ने की थी, ये आपने याद रखना है। कि अगला प्रश्न है, किस ब्रिटिश पुलिस अधिकारी की हत्या के लिए भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु का विचारण किया गया? सॉन्डर्स जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो स्थापना थी वो आपकी अठारह सौ पचासी में हुई थी। दिल्ली चलो का नारा जो था वो किसने दिया था? वो सुभाष चंद्र बोस जी ने दिया था। हिंदू पुराण कथाओं के अनुसार पुष्पक विमान किससे बन किससे बने होते हैं? तो वो सूर्य की धूल से बने होते हैं, ये आपने याद रखना है। हिंदू पुराण कथाओं में कार्तिकेय का वाहन जो था वो मयूर था। पंचतंत्र का लेखक कौन था? वो विष्णु शर्मा था। अस्तोमा सदगम्य जो है वो लिया गया है ऋग्वेद से। सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों द्वारा कौन सी धातु प्रयोग में लाई गई थी? ये आपको पता होगा, तांबा व कांस्य कांसा जो है इस प्रश्न का राइट आंसर है। अगला है, बुद्ध का जो जन्म था वो कहाँ हुआ था? लुम्बिनी में हुआ था। मुद्राक्ष किसकी रचना है? वो विशाख दत्त विशाखा दत्त की है। प्रसिद्ध वैद्य चरक को किसके राज दरबार में संरक्षण प्राप्त था? वो कनिष्क के दरबार में संरक्षण प्राप्त था। पानीपत की प्रथम लड़ाई में बाबर ने किसे हराया था? कई बार हमने डिस्कस कर लिया अभी, इब्राहिम लोदी को। बुलंद दरवाजे का निर्माण किसने करवाया था? वो अकबर ने करवाया था। सत्रह सौ उनतालीस में भारत पर किसने हमला किया था? वो नादिर शाह ने किया था। भक्ति आंदोलन के संत एकनाथ व तुकाराम ने किस भाषा में उपदेश दिए थे? वो मराठी में दिए थे, ये आपने याद रखना है। अगला है, तानसेन का सबसे प्रसिद्ध राग कौन सा था? तो वो राग दरबारी था, ये आपने याद रखना है। अठारहवीं शताब्दी में सिखों के ने स्वयं को डैश मिसलों में गठित किया, तो बारह मिसलों में गठित किया था। अठारह सौ सत्तावन में विद्रोह का प्राकृतिक नेता कौन माना जाता है? तो बहादुर शाह जफर को माना जाता है। गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ स्थित है? ये मुंबई में स्थित है, ये आपने याद रखना है।
अगला है, किसने विधवा पुनर्विवाह कानून मान्य बनाने के लिए सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? तो वो राजा राम मोहन राय जी ने। अगला है, माओ मोहम्मद ने एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना अठारह सौ पचहत्तर में अलीगढ़ में स्थापना हुई। इसका जो संस्थापक था वो कौन था? वो सर सैयद अहमद खान था। ये आपने याद रखना है। अगला प्रश्न है, कौन भारत का नेपोलियन के नाम से प्रसिद्ध है? तो समुद्रगुप्त जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला है, बुद्ध ने अपने प्रथम उपदेश कहाँ दिए थे? वो सारनाथ में दिए थे। किसके शासनकाल के दौरान मेगस्थनीज ने भारत की यात्रा की थी? वो चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में। अगला प्रश्न है, गांधार कला के मुख्य संरक्षक कौन थे? तो वो शक और कुषाण थे। आईने अकबरी के लेखक कौन थे? आईने अकबरी के जो लेखक थे वो अबुल फजल थे। कबीर के जिस ईश्वर के उपासक थे वे कौन थे? वो सारहीन थे। ये आपने याद रखना है। अगला है, रानी लक्ष्मीबाई, भगत सिंह, तांत्या टोपे और नाना साहेब ने किससे अठारह सौ सत्तावन में के संग्राम में हिस्सा नहीं लिया था? वो भगत सिंह ने। ये आपने याद रखना है। अगला प्रश्न है, वेदों के पुनर्जागरण का श्रेय जो है वो जाता है किसे? स्वामी दयानंद को। अवध के जो अंतिम नवाब थे वो कौन थे? वो वाजिद अली शाह थे। सिंध, ग्वालियर, अवध एवं सतारा में कौन सा प्रांतीय राज्य ब्रिटिशरों ने अपने कब्जे में नहीं लिया था? तो ग्वालियर को नहीं लिया था। मध्य प्रदेश स्टेट में ये पड़ता है। अगला प्रश्न है, मुगल काल के मनसबदार थे वो आपके राज्यों के पदाधिकारी थे। रामानुजाचार्य संबंधित है वैशिष्ट अद्वैत दर्शन से। अगला है, मुगल, मराठा, राजपूत और सिखों में किसने ब्रिटिश का अधिकतम प्रतिरोध किया था? तो वो मराठों ने किया था। ये आपने याद रखना है। भारत में प्रकाशित सर्वप्रथम सुनिश्चित साम्यवादी जर्नल कौन था? वो सोशलिस्ट था। टिन, तांबा, लौह और तीसा में कौन सी धातु सिंध लोगों को ज्ञात नहीं थी? तो वो लौह जो है इस प्रश्न का राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, सिंधु लोगों के संभावित शासक जो थे वो कौन थे? वो व्यापारी थे। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग पूजा करते थे, किसकी करते थे? पशुपति की करते थे। हड़प्पा सभ्यता का जो काल है वो कब है? वो पच्चीस सौ ईस्वी पूर्व से सत्रह सौ पचास ईस्वी पूर्व है। महात्मा बुद्ध की माता, माता का नाम क्या था? वो महामाया था। अजंता की गुफाओं में चित्र किस काल के हैं? वो गुप्त वंश के हैं, ये आपने याद रखना है। पर बारह मार्च उन्नीस सौ तीस को दांडी मार्च क्यों शुरू किया गया? नमक कानून तोड़ने के हेतु। तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, किसने कहा था? वो भारत सॉरी सुभाष चंद्र बोस ने कहा था। देश की राजधानी कलकत्ता से हटाकर दिल्ली कब बनाई गई थी? ये उन्नीस सौ ग्यारह में बनाई गई थी। लाल कुर्ती दल क्यों संगठित किया गया था? क्योंकि स्वतंत्र पख्तूनिस्तान बनाने के लिए। जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? वो आज ही के दिन हुआ था, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को हुआ था, ये आपने याद रखना है। भारतीय सिविल सेवा में पहले भारतीय चुने गए थे Surendranath Banerjee. Vasco da Gama Bharat कब आया था? ये बीस मई उन्नीस सौ चौदह सौ अठानवे को आया था। रोलेट एक्ट भारत में कब लागू हुआ? रोलेट एक्ट जो था वो भारत में उन्नीस सौ उन्नीस में लागू हुआ था। अगला है, सत्रह अक्टूबर उन्नीस सौ चालीस को व्यक्तिगत सत्याग्रह किसके द्वारा प्रारंभ किया गया था? वो विनोबा भावे द्वारा प्रारंभ किया गया था। दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को किस राज्य ने सर्वप्रथम पंचायती राज पद्धति को बनाया था? वो राजस्थान स्टेट ने बनाया था, ये आपने याद रखना है। अगला प्रश्न है, पेन घाटी राष्ट्रीय पार्क जो है वो कहाँ स्थित है? वो लाहौल लाहौल स्पीति में है, हिमाचल डिस्ट्रिक्ट में है, सॉरी हिमाचल प्रदेश स्टेट में है। एक सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस को आरंभ हुए द्वितीय विश्व युद्ध का तत्कालीन कारण क्या था? जर्मनी का पोलैंड पर जो आक्रमण था वो जो था वो आपका द्वितीय विश्व युद्ध का तत्कालीन कारण था। अगला है शिवाजी के राज्य की आय का मुख्य साधन क्या था? वो भूमि कर था, ये आपने याद रखना है। कश्मीर में निशांत और शालीमार बागों में किस मुगल सम्राट ने ने लगवाया था? वो जहांगीर ने लगवाया था। अठारह दिसंबर अठारह सौ पचासी को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? ये आपको पता होगा, ये बम्बई में हुआ था। अगला है बुद्ध के उपदेशों की भाषा क्या थी? वो पाली थी। स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, मैं और मैं इसे लेकर रहूँगा, ये किसका कथन था? ये बाल गंगाधर तिलक था। अगला इस वीडियो का ये लास्ट क्वेश्चन है, किस मुगल शासक ने जजिया नामक कर जो था वो लगाया था? वो तो औरंगजेब ने लगाया था, ये भी आपने याद रखना है। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आज हमने हिस्ट्री के वन लाइनर क्वेश्चन डिस्कस किए। टोटल 150 प्लस क्वेश्चन थे ये, 150 प्लस क्वेश्चन ये थे जिसको हमने क्विक रिवीजन की तरह एक बार कंप्लीट रिवाइज कर लिया है, जो आपको आने वाले एग्जाम में ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर कर दें। अगर आप एच पी टेट की तैयारी भी कर रहे हो तो इसके लिए भी मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट बनाई है, जिसका जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहाँ पर जाकर वीडियोस देख सकते हो। अगर आप H P U B Ed entrance की भी तैयारी कर रहे हो तो इसके लिए भी मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट बनाई है, जिसका जो लिंक है वो भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहाँ पर जाकर वीडियोस देख सकते हो। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर कर दें। तो थैंक यू फ्रेंड्स.